तेरह जनवरी महागुरुवारी पौष पुत्रदा एकादशी बना शुभ संयोग। तुलसी जी पर चढ़ा दे यह एक चीज, मिट जाएगी बरसों पुरानी गरीबी, हर कष्ट दूर करेंगे भगवान विष्णु।
दोस्तों, इस बार पुत्रदा एकादशी का व्रत तेरह जनवरी दिन गुरुवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण चौदह जनवरी को किया जाएगा।
ओम गणेशी महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पुत्रदा एकादशी साल में दो बार आती है, एक सावन माह में और एक पौष मास में। पौष मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को पौष पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण की उपासना की जाती है। इस दिन व्रत रखने से निसंतान दंपतियों को भी संतान सुख की प्राप्ति होती है और संतान दीर्घायु, सुखी और संपन्न बनती हैं। पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने से भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से सुख समृद्धि और सौभाग्य की भी प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस बार पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत 13 जनवरी दिन गुरुवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 14 जनवरी को किया जाएगा। इस बार व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 14 जनवरी की सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। दोस्तों, एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले अवश्य ही कर लेना चाहिए, तभी व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। और द्वादशी तिथि 14 जनवरी को सुबह दस बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, इस बार एकादशी गुरुवार के दिन है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु जी को समर्पित होता है और एकादशी तिथि भी भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित होती है। इसलिए गुरुवार के दिन जब एकादशी आती है तो इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। गुरुवारी एकादशी भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास मानी जाती है।
मान्यताओं के अनुसार इस दिन जिसे भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त हो जाती है, जिन पर भगवान लक्ष्मी नारायण प्रसन्न हो जाते हैं, उन्हें जीवन के सभी कष्टों से छुटकारा मिल जाता है। भगवान लक्ष्मी नारायण अपने उन भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। दोस्तों, भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रसन्न करने का सबसे आसान उपाय है तुलसी जी का पूजन करना। तुलसी जी भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय हैं और शास्त्रों में तुलसी जी को maa laxmi का ही स्वरूप बताया गया है। इसलिए तुलसी जी का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस गुरुवारी महा एकादशी के दिन तुलसी जी पर चढ़ा देते हैं
तो इससे आपको तुलसी माँ के साथ ही भगवान लक्ष्मी नारायण की भी असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान लक्ष्मी नारायण आपके पूरे परिवार पर अपनी कृपा बरसाएंगे और जिन पर, जिस परिवार पर भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा होती है उसे कभी कोई संकट छू नहीं पाता। उसके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती। बरसों पुराने जन्म जन्मांतर के पाप, दुख और दरिद्रता का नाश तो होता ही है,
साथ ही बरसों पुरानी गरीबी भी दूर हो जाती है और जीवन में खुशियां आती हैं, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आज के दिन तुलसी जी पर यह एक चीज चढ़ाने से भगवान लक्ष्मी नारायण और तुलसी माँ की कृपा से जीवन में आने वाली जो परेशानियां हैं वह आने से पहले ही नष्ट हो जाएंगी और परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, एकादशी पर तुलसी जी का पूजन करने से पहले भगवान विष्णु maa laxmi का पूजन अवश्य करें। इसके लिए सबसे पहले आप स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन पीले रंग के वस्त्र पहनकर भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करना चाहिए। सबसे पहले आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं और भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं। शुद्ध घी ना हो तो आप डालडा घी या मीठे तेल का भी दिया जला सकते हैं। दिया जलाने के पश्चात आप दिए के साथ एक सुगंधित धूप बत्ती भी अवश्य जलाएं। ध्यान रखें, आज के दिन दिए के नीचे चावलों को ना रखें। आज के दिन ना तो चावल का सेवन करें और ना ही पूजा में चावल का इस्तेमाल करें। अब आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें और कुमकुम से गणेश जी को तिलक करें। इसके बाद एक कटोरे में आप लगभग तीन चार चुटकी हल्दी ले लें और आपको ध्यान रखना है हल्दी साफ होनी चाहिए। मसालदानी जिसमें मसाले रखते हैं उसमें से आप हल्दी ना लें क्योंकि उसमें मिर्च वगैरह मिल जाती है। साफ जो बड़ी जगह पर आपने बड़े डिब्बे में हल्दी रख रखी हो, साफ हल्दी, आप वहां से थोड़ी पिसी हुई पीले रंग की साफ हल्दी ले लें। अब इस हल्दी में आप शुद्ध जल मिला लें और इस हल्दी से अब आप सबसे पहले भगवान श्री हरि विष्णु को तिलक करें, फिर आप maa laxmi को तिलक करें। भगवान लक्ष्मी नारायण को तिलक करने के पश्चात अब आप भगवान लक्ष्मी नारायण को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। भगवान लक्ष्मी नारायण के फल मिष्ठान में आप तुलसी का पत्ता अवश्य रखें। आज के दिन वैसे तुलसी का पत्ता भूलकर भी ना तोड़ें, लेकिन आप भोग लगाने के लिए एक दिन पहले तुलसी का पत्ता तोड़कर रख लें या पहले से जो पत्ता रखा हुआ हो उसको पानी से अच्छी तरह से धो लें और वापस से भोग में रख दें, क्योंकि तुलसी का पत्ता कभी भी बासी नहीं माना जाता। अगर पत्ता सूख गया है तब भी वह बासी नहीं माना जाएगा, तब भी वह पूजनीय ही रहेगा। भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। मंत्र का आप अपनी इच्छा अनुसार जाप करें, अगर हो सके तो कम से कम 108 बार जाप अवश्य करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप थोड़ी देर हाथ जोड़कर जय maa laxmi जय maa laxmi का जाप करें। इस तरह पूजन करने के पश्चात आप भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रणाम करें।
और कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। भगवान से प्रार्थना करें कि वह आप अपनी कृपा आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर बनाए रखें। इस तरह पूजन करने के पश्चात दोस्तों, अब आप एक लोटे में शुद्ध जल लें। अगर गंगा जल है तो इस जल में आप थोड़ा गंगा जल मिला लें और आपने भगवान जी को जिस हल्दी से तिलक किया था वही हल्दी अब आप इस लोटे के जल में मिला दें। अब इस जल को आप तुलसी माँ पर चढ़ाएं। दोस्तों, भगवान विष्णु पर चढ़ाई हुई हल्दी तुलसी माँ पर चढ़ाने से तुलसी माँ सबसे अधिक प्रिय होती हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि देवउठनी एकादशी पर तुलसी विवाह भी किया जाता है और विवाह के दौरान वर की हल्दी वधू को चढ़ाई जाती है और तुलसी जी का विवाह भगवान विष्णु जी के स्वरूप शालिग्राम जी से ही किया जाता है। इसीलिए एकादशी के दिन भगवान विष्णु पर चढ़ाई हुई हल्दी अगर आप तुलसी माँ को चढ़ाएंगे तो इससे तुलसी माँ सबसे अधिक प्रसन्न होंगी और अपना आशीर्वाद देंगी। तुलसी माँ के साथ ही भगवान लक्ष्मी नारायण की भी असीम कृपा प्राप्त होगी। हल्दी भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है और भगवान विष्णु की चढ़ाई हुई हल्दी तुलसी माँ पर चढ़ाने से भगवान विष्णु maa laxmi जी भी अपनी असीम कृपा बरसाते हैं और शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। दोस्तों, हल्दी मिले हुए इस जल को चढ़ाते समय आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप अवश्य ही करें। जल चढ़ाने के पश्चात अब आप तुलसी माँ की ग्यारह परिक्रमा करें। परिक्रमा करते समय भी आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। हमारे पास कई क्वेश्चन आते हैं कि जैसे तुलसी जी दीवार के सहारे हैं या फिर परिक्रमा करने की आसपास जगह नहीं है तो क्या करें। ऐसे में आप अपने ही स्थान पर खड़े होकर ग्यारह बार क्लॉकवाइज घूमकर तुलसी माँ की परिक्रमा करें, जैसे भगवान सूर्य नारायण की की जाती है। परिक्रमा करने के पश्चात अब आप तुलसी माँ को प्रणाम करें, भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और अपने घर की सुख समृद्धि की कामना करें। आपकी जो भी मनोकामना है वह भगवान जी के समक्ष कहें और मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें। इस तरह पूजन करने के पश्चात आप तुलसी जी की जड़ के पास से थोड़ी सी मिट्टी लें और उससे अपने मस्तक पर तिलक करें। ऐसा करने से दरिद्रता का नाश होता है। दोस्तों, इस तरह आपको सुबह के समय पूजन करना है। ध्यान रखें, संध्या काल या रात्रि के समय ना तो तुलसी जी का स्पर्श किया जाता और ना ही तुलसी जी पर जल चढ़ाया जाता है। लेकिन अगर आप सुबह के समय पूजन ना कर पाए तब आपको क्या करना है? तब दोस्तों, आपको जो भगवान विष्णु पर चढ़ाई हुई हल्दी है उसे जल में नहीं मिलाना। संध्या काल या रात्रि के समय पूजन कर रहे हैं तो आप सबसे पहले तुलसी माँ के सामने एक घी का दिया जलाएं। हो सके तो शुद्ध घी का दिया जलाएं और साथ में एक सुगंधित धूपबत्ती भी जलाएं।
अब जो भगवान विष्णु maa laxmi को हल्दी चढ़ाई थी, उस हल्दी को आप तुलसी जी पर ऐसे ही चढ़ा दें। तुलसी जी के जड़ में आपको यह हल्दी चढ़ा देनी है। हल्दी चढ़ाते समय भी आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है और फिर आपको ग्यारह बार तुलसी माँ की परिक्रमा करनी है। परिक्रमा करते समय भी आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहना है। दोस्तों, मंत्र का जाप करने के पश्चात, परिक्रमा करने के पश्चात अब आप तुलसी माँ को प्रणाम करें और थोड़ी देर मन ही मन जय maa laxmi जय maa laxmi का भी जाप करें। ऐसा करने से maa laxmi प्रसन्न होती हैं और धन संबंधी समस्याओं को दूर करती हैं। पूजन करने के पश्चात आप भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और तुलसी माँ को प्रणाम करें और सभी कष्ट संकटों को दूर करने की प्रार्थना करें। घर में सुख समृद्धि की प्रार्थना करें, अन्न धन में वृद्धि की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस तरह आज के दिन तुलसी जी का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। साथ ही इस तरह हल्दी तुलसी जी पर चढ़ाने से तुलसी जी बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और तुलसी जी की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तुलसी माँ का आशीर्वाद प्राप्त होता है। ध्यान रखें, तुलसी माँ का पूजन करते समय महिलाएं अपने सिर को ढककर अवश्य रखें। साथ ही जूते चप्पल पहनकर तुलसी माँ का पूजन ना करें और रात्रि के समय तुलसी माँ को स्पर्श ना करें। दोस्तों, एकादशी के पावन पर्व पर इस तरह तुलसी माँ का पूजन अवश्य ही करें। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सके। हमारे और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.